हेलो फ्रेंड्स, startupayurveda पर आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे heat as a medicine, heatprotocol. जी हाँ, गर्म पानी में बैठकर, गर्म पानी की बाल्टी में बैठकर कैसे आप खुद को कोविड नाइन्टीन, ओमिक्रॉन जैसे खतरनाक बीमारियों जैसे इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस, फ्लू, किसी भी तरह का तेज़ बुखार, नज़ला जुकाम, खांसी को कैसे अपने घर में ही रहकर आधे घंटे से लेकर दो घंटे के आप बीच में खुद को पहले जैसा या पहले से भी बेहतर फिट कर सकते हैं। आज हम आपको करके भी दिखाएंगे, डॉक्टर साहब की जुबानी से भी सुनाएंगे और बताएंगे भी। और ये मैंने खुद घर पे भी किया। तो चलिए तब तक डॉक्टर साहब के मुंह से ही सुन लेते हैं कि ये किस तरह काम करता है।
Fastest way to cure influenza like illness. Influenza like illness मतलब I L I, वो राइनो वायरस हो, एडनो वायरस हो, कॉमन cold वायरस हो, कोरोना वायरस हो, नोवल कोरोना वायरस हो, ये सारे जो वायरस हैं ये एक ही फैमिली के हैं, that is influenza like illness category. इसका एक कॉमन नाम है फ्लू। फ्लू मतलब जैसे आपको बॉडी एक होने लगता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होने लगता है, या फीवरिश, अ, फील करते हैं, या fever हो जाता है, खांसी जुकाम बुखार जिसे बोलते हैं, तो how you can cure it the fastest, होते ही कैसे उसको वहीं का वहीं हॉल्ट कर दें। अगर आप होते ही वहीं का वहीं हॉल्ट करना चाहते हैं तो वायरस या फिर ख़ास तौर पे रेस्पिरेटरी वायरस का एक प्रिंसिपल, एक मॉडल आपको समझना होगा। रेस्पिरेटरी वायरस, किसी भी रेस्पिरेटरी वायरस का मॉडल कुछ इस प्रकार है। रेस्पिरेटरी वायरस फैलता है, बढ़ता है, रिप्लिकेट करता है cold एंड ड्राई कंडीशन में, और ठीक उसी तरह से रेस्पिरेटरी वायरस डिस्ट्रॉय हो जाता है, मरता है हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशन में। यानी कि अगर आप कोरोना वायरस को या नोवल कोरोना वायरस को 60 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर रखते हैं तो 30 मिनट के अंदर ही वो ख़त्म हो जाएगा। अगर वो 65 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर रखेंगे तो 15 मिनट्स में वो ख़त्म हो जाएगा। 80 डिग्री पे तो 1 मिनट में ही ख़त्म हो जाएगा। 100 डिग्री अगर टेम्परेचर करते हैं तो वो कुछ सेकंड में ही ख़त्म हो जाएगा। I call it heat as medicine. आज से पहले मैंने आपको बताया था food as medicine, 3 step flu diet, nice protocol, जिसके माध्यम से लगभग 3 दिन के अंदर ही आप लोगों ने अपना फ्लू को, कोविड नाइन्टीन को ठीक किया। हज़ारों की तादाद में आपने ठीक किया अपने आप को। But now more powerful than food as medicine, what I call as heat as medicine, and that is based on this model जो आपकी आंखों के सामने है। इसके खास ट्रेनिंग मैं आपको दूंगा। ट्रेनिंग आपकी मदद से हम देश की हर जनता तक इस ट्रेनिंग, इस टेक्निक को ले जाएंगे, ताकि जैसे ही किसी को फ्लू का पहला सिम्टम आता है उसके आगे बढ़ने से पहले ही घर पे ही आप do at home method से एक इस रिवोल्यूशनरी टेक्निक का मतलब का नाम है 3 step heatprotocol, 3 step heatprotocol. इस प्रो-, नए प्रोटोकॉल से आप अगले 2 घंटे के अंदर ही अपने आप को पूरी तरह ठीक कर लें, fever से, बॉडी एक से, हेडेक से, खांसी जुकाम बुखार से। सो, उम्मीद करता हूँ after this training flu, will be the thing of past.
Doctor BRC जी के द्वारा बताई गई हीट as a मेडिसिन विधि मैंने घर पे ही की। इसके लिए हमें एक सॉस बोतल और ये कांच का गिलास जिसमें हम पानी सिप सिप करके पियेंगे, जिसका टेम्परेचर 80 डिग्री सेल्सियस तक हो, जैसे हम गर्म चाय पीते हैं। उसको इस टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए हमें एक स्टील की बोतल चाहिए। मेरे पास है एक मिल्टन की बोतल। और दोस्तों ये एक थर्मोमीटर है जो कि लगभग मार्केट से 100 से 150 रुपये के आसपास मिल जाता है, जो हम मछली के टैंक में रखते हैं ना टेम्परेचर को देखने मेंटेन करने के लिए। और दूसरी बाल्टी में 50 डिग्री प्लस टेम्परेचर वाला पानी है, जिससे हम दूसरी बाल्टी में डाल के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। देखो अब फिर अप हो गया। और हमें जो जो ज़रूरी सामान चाहिए वो आपके सामने है। और दोस्तों इस थेरेपी से बहुत ही शरीर में हलचल हो रही है, बहुत अच्छा फील हो रहा है, पूरे शरीर से गर्मी निकल रही है। और जो ज़रूरी सामान है पोमोग्रेनेट, अनार और ये नींबू, जो कि इसे हम गर्म पानी में डाल के पियेंगे इस गिलास के माध्यम से। और दोस्तों ये है लेवेंडर ऑयल जो हमें मार्केट से लिया मैं पंसारी जी की दुकान से। देखिए
ये ना आप देख रहे हैं लगभग, बाकी मज़ा आ गया। टू हॉर्स हॉट थेरेपी, बिल्कुल relax.
heat as a medicine heatprotocol therapy मैंने ओनली एंड ओनली सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए या मान लो फीलिंग के लिए की। मुझे किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं थी। मैं फील करना चाहता था कि इस थेरेपी में मैं कैसा फील होता है। एक्चुअली मुझे दिक्कत थी, मेरी घरवाली को थी, उसको बहुत ज़्यादा खांसी, जुकाम, बुखार, बड़ी दिक्कत में थी।
आफ्टर ऑल हो गया।
पूरी पूरी रात खांसी और पूरी पूरी रात तेज़ बुखार। दो दो कंबल रज़ाई में भी उनकी सर्दी नहीं रुक रही थी, इतना तेज़ बुखार था। ये बताया है ना डॉक्टर बी आर सी जी ने, 80 डिग्री टेम्परेचर वाला गर्म पानी नींबू डाल के सिप सिप करके पीना है, जैसे हम चाय पीते हैं, तेज़ चाय, चाय से भी तेज़ बिल्कुल। ये मैंने दो नींबू निचोड़ लिए इसमें और 400 एम एल का लगभग ये गिलास है। हमें इसी तरह लगभग आधा लीटर पानी पीना है। मैंने इसमें गिलास में रख लिया था और कुछ बोतल में डाल दिया था। तेज़ पानी पियेंगे तो मैडम जी बिल्कुल एक थेरेपी मैंने मॉर्निंग में दी थी, एक नाइट में दी, वो बिल्कुल ठीक हो गई थी, बिल्कुल फिट एंड फाइन। ये जलनेति के लिए दो सौ एम एल पानी इस एक नाक से दूसरे नाक से निकालना है और दो सौ एम एल वाटर एक से दूसरे नाक से निकालना है। बहुत ज़बरदस्त फ़ायदे हैं जलनेति के। आप रिसर्च करना इसके ऊपर यूट्यूब पे, फेसबुक पे, गूगल पे।
ये जलनीति मैं पहली बार कर रहा हूँ, बस मज़ा आ रहा है पूरा।
वायरस को फ्लश आउट करने के साथ साथ जल नेति के इतने फ़ायदे हैं कि आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। मेरी बात पर यकीन नहीं है तो आप किसी यूट्यूब पर, गूगल पर सर्च कर लेना कि जल नेति के कितने फ़ायदे हैं। इसके साथ साथ आप इसमें माइग्रेन, आधे सिर का दर्द, बाल झड़ना, असमय छींकें आना, नाक में खारिश रहना, आंखों से पानी चलना, आंखों का रेड रहना, तो देखिए मैडम जी के लिए मैंने ये विधि एक तो मॉर्निंग में की थी और अभी ये दूसरी heat protocol, heat as a medicine मैं रात को दोहरा रहा हूँ। तो इसमें चालीस बयालीस डिग्री टेम्परेचर का पानी है और इसमें लेवेंडर ऑयल हमने एक चम्मच डाल दिया है और इस बाल्टी में तेज़ पानी है। तो अभी देखो चवालीस पॉइंट छः, आठ बजे शुरू की थी, लगभग आठ बज के पंद्रह मिनट हो गए हैं। ये चमक रहा है आपको जो ऊपर लेवेंडर ऑयल है, जो आपको मार्केट में एक पंसारी से मिल जाएगा पैंतीस रुपये का, दस ग्राम दिया था मुझे, मैं अभी पचास ग्राम लेके आया था। तो आप देखिए इस विधि से, पहले विधि से इतना आराम हुआ कि बुखार तो अभी सुबह से लेके अब तक चढ़ा नहीं है, जो सर्दी के साथ पूरा बुखार चढ़ता था। अभी साढ़े आठ हो गए हैं, पंद्रह मिनट बैठे इनको हो गए हैं और पानी को भी हमने लगभग मेंटेन करके रखा हुआ है। और साथ में वायरस जल्दी फ्लैश आउट हो जाए, एक साथ में रूम हीटर भी चलाया हुआ है। आप, आपके पास रूम हीटर ना हो तो आप तवा गर्म करके, जो रोटी बनाने का तवा होता है, उस तवे को गर्म करके उस पर कपड़ा रख रख के नाक के पास लगभग तीस से चालीस बार रखेंगे तो बहुत इतना ही इफेक्टिव होगा वो भी। हीट as a मेडिसिन आप एक बार मेरा ना मानो तो आप खुद ही करके देखना कैसे आपका बुखार, किसी भी तरह का बुखार हो, कोविड को हो, ओमिक्रॉन का हो, सिंपल बुखार, नज़ला जुकाम हो, आप heat as a medicine plus जलनेति ये करना। ये मरीज़ को, रोगी को अगर अधिक खांसी हो तो उसमें आपको एक अनार लेना है। अनार को छील के तवे पर चार पाँच मिनट के लिए गर्म करना है। तेज़ गर्म करना जितना आप खा सको, जैसे सर्दी में पहले दादी नानी सेवियाँ खिलाते थे, ऐसे ही तेज़ गर्म अनार को लगभग तीन मिनट चार मिनट तेज़ गर्म करना है। और उसी तेज़ गर्म अनार को आपको मरीज़ को, रोगी को खिला देना है जल्दी जल्दी से, उससे उसकी खांसी बिल्कुल ठीक हो। ज़्यादा खांसी है तो आपको इस विधि को लगभग दिन में तीन बार करना है। तीसरे, तीसरी बार करते करते आप बिल्कुल ठीक पाओगे। और साथ में डॉक्टर साहब ने थ्री डे फ्लू डाइट बताई थी, ये उन रोगियों के लिए है जिनको ज़्यादा दिनों से बुखार और खांसी है। शुरुआती बुखार और खांसी वाला रोगी तो इसमें लगभग पहली बार में ही बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल पहली बार में ही आधे घंटे में अपने आप को फिट पाएगा। ये मैडम जी को अभी खाने के लिए अनार दे दिए हैं, वो बिल्कुल आराम आराम से अनार को खा रही हैं, जिससे कि उनकी खांसी में बहुत अच्छा रिलीफ मिला है। और ये देखना आप, टेम्परेचर भी बिल्कुल मेंटेन है चौवालीस पॉइंट आठ, क्योंकि हमने गर्म पानी रखा है। देख रहे हैं आप पैंतालीस मिनट इनको बैठे हो गया, वैसे आधा घंटा बहुत है, पर मैं करने क्या है रात में। और ये बैठे हैं इसमें पानी में, आनंद ले रहे हैं, साथ में टीवी देख रहे हैं, इनका शो चल रहा है। अनार से खांसी में बिल्कुल आराम चलेगा, उधर हीटर लग रहा है। और ये लेवेंडर ऑयल डाला हुआ पानी मेंटेन कर दिया तेज़ पानी को उसमें डाल के। इसका 40 से 45 के बीच में रहना चाहिए बिल्कुल ये। अभी 45 डिग्री हो गया। तो Dr brc जी का इतना ज़बरदस्त इन्वेंशन है ये, इतना ज़बरदस्त इन्वेंशन है भी आधे घंटे में बिल्कुल ओमिक्रॉन, कोरोना, बुखार, fever, influenza like illness, Covid, किसी भी तरह का सिम्टम हो, आप आधे घंटे में ही मरीज़ को बिल्कुल ठीक कर सकते हो पहले जैसा। आपको ना ही एम्बुलेंस बुलाने की ज़रूरत है, ना ही आपको R T P C R test कराने की ज़रूरत है, और ना ही आपको अपने आप को किसी तरह से सोसाइटी से दूर रखने की ज़रूरत है। तो आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप Dr brc जी के कॉन्टैक्ट में रहिए, हमारे कॉन्टैक्ट में रहिए, और आधे घंटे में, आधे से लेकर 2 घंटे में आप बिल्कुल पहले जैसा फिट अपने आप को फील कीजिए। और साथ साथ डी आई पी डाइट, मतलब कि फल फ्रूट की डाइट को भी फॉलो कीजिए यदि आपको ठीक रहना है। अब समय गया अपने आप को क्वारंटाइन करने का, तो खुलिए, आइए जनता सरकार मोर्चा तथा Dr brc जी को सपोर्ट कीजिए। डॉक्टर साहब का हॉस्पिटल है डेरा बस्सी चंडीगढ़ में, हिम्स नाम से हॉस्पिटल है। आप डॉक्टर साहब के संपर्क में रह के अपनी खुद की बहुत सारी बीमारियां ठीक कर सकते हैं। आपको किडनी डायलिसिस है, आपको शुगर है, डायबिटीज़ है, किसी भी तरह का हाई बीपी, हाइपरटेंशन, किसी भी तरह की बीमारी। देखिए मैडम जी बिल्कुल आनंद ले रहे हैं बैठे पानी में, इनको बैठे बैठे लगभग एक घंटा होने को ही है, और पानी भी मेंटेन है 44.6 डिग्री टेम्परेचर पर। और अगले दिन मैडम बिल्कुल फिट हो गई थी। और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज हमने वीडियो में सिखाया हीट as a मेडिसिन। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो मिलते हैं, तब के लिए जय हिंद।